भगवान श्री क्रिश्यू ने गीता में कहा है अश्वत्य सर्व व्रिक्षा नाम देवर्षी नाम चे नारदय गंधर्वा नाम चित्र रथय सिद्धा नाम कपिलो मुनी अर्थात सब व्रिक्षों में पीपल का व्रिक्ष देवर्षों में नरद मुनी कंधर्वों में चित्र रथ और सिद्धों में कपिल मुनि आश्रम कोलायत में कोलायत विकानेर डिस्ट्रिक्ट का एक छोटा सा कस्वा पढ़ता है और यहां पर कपिल मुनि का आश्रम है जो बहुत ही पवित्र और प्राचीन है और आप यहां पर देख सकते हैं मेरे पीछे जैसे यह एक बहुत बड़ा तालाब जील कह सकते हैं यह पवित्र तालाब इसके जल में सनान करने से आपको गंगा नदी में सनान करने का फल प्राप्त होता है, ऐसा कहा जाता है, कपिल मुनी यहाँ पे आये थे और उनको यह जग है, अच्छी लगी उन्होंने यहाँ पे अपना आश्रम स्थापित किया और यह उनकी तपस्तल भी बन गई, तो इस प्रकार से यह देखिए, एक बहुत ही नेच्रल प्लेस है, यहाँ पे असीम शान्ति आपको प्राप्त होगी आकर के, और नेचर का एक अध्भुत संगम है, यहाँ पर मंदीरों का निर्मान भी किया गया है, और वाकई में यह जगा, फो तो पूद पूराद हत्मी की पूआँ अ क्या रेचर। कि επानिस के इनओेर स WOR renowned की में का पूराद है, लो पो पूप्राद है ऑला निया पूर ऑजोदि आए हौर कहा जाता है कि कोलायत वो जगहा है जहां वैदीक रिशिक कपिल मुनी ने एक पीपल के पेड़ के नीचे अपना शरीर समर्पित किया था माना जाता है कि कपिल सरोवर में एक पुवित्र डुपकी लगाने से सारे पाप नश्ट हो जाते हैं कर दो कर दो चाह माना जाता है है जाता है कि अाटता है जो किक पुव बाता है कि अन्हों widely झाये है जाता है कि किक कि गए भे प्ली एक पी ऐखे जाता हैं से सेलोपीक में टा刑ना चाहें पाचके पार्चणाम टाम ख़ता अजानаю वा इνतता है कि ए रम श too तación झाल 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 झाल